नाइट मैचेस दिल्चस्प होते हैं एक बढ़िया मैच देखने को मिल सकता है आज विकेट सकत रखी गई है यकीन ज़्यादा उच्छान मिलेगा आज गी इंद्बास को सब का स्वागत है इस खूब सूरत मैदान में टॉस के लिए यहाँ पर मौझूद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी कैप्टन ने यहाँ टॉस जीत कर तुरंथी बल्ले बाजी का निर्णय ले लिया है एक से एक दमदार खिलाड़ी हैं दोनों टीम्स में आज का मुकाबला मज़ेदार होगा अध हो गई क्रिकेट की दर्शकों की भीड़ भी भारी है विरोधी भी बजाएंगे तालिया जम कर खेलने की तैयारी है दोनों सलामी बल्ले बाज मैदान में उतरते हुए रफतार से मुलाकात होगी तेज गेंद बाज अटैक में अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बल्ले बाज तैयार गलश शॉट सेलेक्शन भागेशाली रहे कि बल्ले का किनारा नहीं लगा बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद भुलाकर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे गैप में खेला और एक रंचुरा लिया बाले शेती लिसले हना का उका सक्षवार बल्शड़कर लागेशन ़िए एक रन लेने में सफल हुए दोनों के लाड़ी अच्छा त्रो फील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर किसी फील्डर को मौका नहीं वहाँ पर और गेन सीधा सीवा रेखा के बाहर जब यह आकरामक रुख अपनाते हैं रनों को रोग पाना बहुत मुश्किल लगता है अच्छी गेंद और उसको दिया पूरा सम्मान शायद एक लंबी पारी खेलना चाहते हैं क्योंकि काफी संभल कर खेल रहे हैं आज यह बल्ले बास गलश शॉट सेलेक्शन भागेशाली रहे कि बल्ले का किनारा नहीं लगा गेंद बास अच्छी लाइन लेंद पर गेंद डाल रहे हैं क्या यह विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं बगडा शॉट कॉंट्विडेंस से भरपूर अब पांच में गियर में दिख रहे हैं बल्ले बास शायद फिर से बड़े शॉट की तलाश में होंगे गेंद को हवाई यात्रा पे भेजा है काफी मेहनद मशक्कत करनी पड़ी है इस थ्रो को कलेक्ट करने में लॉंग लेक पे फिल्डर लगाया है शायद शॉट अव लेंद गेंद देखने को मिल सकती है बल्ले से गेंद का जबर्दस संपरक और इसे छे में किया दबदील आत्म विश्वास से भरा शॉट था ये गेंद बाज ने किया गल्ती और अमपायर का इशारा नो बॉल गेंद बाज की एक छोटी सी चूक दे गई है विपक्षी टीम को एक अत्रिक्त रन और साथ में फ्री हिट खेलने की कोशिश लेकिन चूके बड़िया गेंद बाजी सीधा फील्डर के पास फ्री हिट का फायदा उठाने में नाकाम रहे बल्ले बाज महीन सी थी दरार उसमें से जड़ दिया चार और ये गेंद गई सीमा रेखपार गेंद बाज ओन रिमांड चौके छक्के ओन डिमांड गैप में खेला और एक रंचुरा लिया इस पिच पर एक धीमी गदी की गेंद जरूर आजमानी चाहिए गैप में खेला और एक रंचुरा लिया आउट जबर्दस कैच यकीनन इस से बहतर स्ट्रोक खेल सकते थे बल्ले बाज लेगन इस बॉके पे गलती गर बैठे बहुत अनुशासन से गेंद करने के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बाज शोट पर नियंद्रन बिल्कुल नहीं रख बाए इस बार रानिंग बिट्वीन द विकेट बहतर रखनी पड़ेगी गेंद बाज की शांदार अपीर जी नहीं अंपायर से हमत नहीं नॉट आउट जी नहीं ओन फील्ड अंपायर के फैसले से ही संतुष्ट हैं एक रन लेने में सफल हुए दोनों के लारी पावर प्ले की हो चुकी है समापती यानि अब दो से अधिक फील्डर्स तीस गस के घेरे के बाहर रह सकते हैं बल्ले बाज समझी नहीं पाय है इस गेंद को यगीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज खेलने की कोशिश लेकिन चूके बड़िया गेंद बाजी बल्ले बाद जरूर पिछली गेन भुला कर अगली गेन पर ध्यान लगाना चाहेंगे गैप में खेला और एक रंचुरा लिया ला जवाब शॉर्ट गेन डाली इस लॉट में बल्ले बाद ने उसको पार्क किया पार्किंग लॉट में छे रंग बहतरीन अंदाज में दिख रहे हैं आज ये वह वह बड़ी अच्छे रंग मज़ा आता है इनको इस अंदाज में बल्ले बादी करते हुए देखने में सुन्दर टाइमिंग के साथ खेला ये शॉट बल्ले बाद ने गेंद फलक में नीचे फील्डर उसकी जान हलक आउट सीधा हाथों में मार बैठे हैं खराब शॉट सेलेक्शन पच्छताएंगे वहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ बहुत अनुशासन से गेंद करने के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बाज और ये हवाई फायर और दर्श को गो किया है फील्डर्स में तबदील चोटी गेंद खोटी गेंद 24 कैरेट खरा शॉट सकारात्मक फील्ड सजाई है कप्तान ने अच्छी कप्तानी पूरी तरह से चूप गए बल्ले बाज आउटस्टैंडिंग गेंद बाजी यकीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज गैप में खेला और एक रंचुरा लिया बड़ी याथ रो स्टम्स के बेहत गरीब चतुराई से गेंद बाजी कर रहे हैं यहाँ गेंद बाज बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद भुला कर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे बड़िया शॉट और गेंद सीध है बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुई बेखौफ अंदाज से बल्ले बाजी कर रहे हैं अब बल्ले बाज पूरी तरह से चूप गए बल्ले बाज आउटस्टैंडिंग गेंद बाजी स्पिनर आए हैं गेंद बाजी के लिए बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद भुला कर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे ये हवाई फायर अलविदा टाटा बाई बाई मिलते हैं बाउंडरी के पार चेरान बहुत ही घूपसूरती से खेला ये शाट एरियल रूट चुना है इस बार गैप में खेला और एक रंचुरा लिए खूबसूरत थ्रो बिल्कुल स्टम्स के ऊपर बल्ले बाज बिल्कुल कमफरडेबल नहीं दिखे इस गेंद पर अड़ी या गेंद बाजी बल्ले बाज जरूर पिछली गेंद भुला कर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे एक रं लेने में सफल हुए दोनों के लाड़ी कि अच्छ पर नियंद रण बिल्कुल नहीं रख पाए इस बार खराब ध्रो एक्स्ट्रा रंज मिलेंगे बैटिंग टीम को अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों के बीच शानदार रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स खूब सूरज चार रण चार चान लगाने वाले रण करता है काफी अच्छी लेमे लग रहे हैं बल्लेबाज आज गेंद को भेजा है हमाई यात्रा पर काफी अनुशासन के साथ हुई है अब तक गेंद बाजी परिणाम स्वरूप मैच पर अच्छी पकड़ बनाने में सफल रहे हैं गैप में खेला और एक रंचुरा लिया ला जवाब कैच पकड़ा है और मिल गई है विकेट उम्दा गेंद बाजी कमाल की फील्डिंग पैविलियन की और लोटना पड़ेगा नाखुश मायूस नाराज निराश बल्लेबास बड़े शॉट्स मानने से पहले बल्लेबास को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा चतुराई से गेंद बाजी कर रहे हैं यहां गेंद बाज अप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेंद बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे हैं गलश शॉट्स सेलेक्शन भागे शाली रहे कि बल्ले का किनारा नहीं लगा बल्लेबास जरूर पिछली गेंद भुलाकर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे वहदरीन शॉट्स लेंद को जल्दी से पढ़ा और खूबसूरत चौक का जड़ा इनको आज रोक पाना मुश्किली नहीं ना मुम्किन दिखाई दे रहा है कनेक्टी नहीं कर पाई शानदार गेंद गेंद बाज अच्छी लाइन लेंद पे गेंद डाल रहे हैं क्या ये विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं हलकी सीथी खाता और नहीं खुला खाता बड़ी सफलता पूरी टीम उच्साइथ होगी इस विकेड के बाद मायूस होंगे बल्ले बाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पूर्ण विराम आज बड़िया ले में नजर आ रहे हैं ये गेंद बाज खत्रे की घंटी है बल्ले बाजोंके लिए गैप में खेला और एक रंचुरा लिया एक रंच लेने में सफल हुए दोनों खिलारी स्टेडियम दर्शकों से खचा-खच भरा दिखाई दे रहा है चतुराई से गेंद बाजी कर रहे हैं यहां गेंद बाज यकीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज जल्दी से कम्प्लीट किया एक रंच स्पिन गेंद बाज को वापिस लाया गया है अब आमे गेंद मिल गई विकेट वाह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली की रफ्तार है इनके पास डेथ होवर्स के लिए विकेट बचाना काफी महत्वपून होता है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया और सटीक थ्रो की अपेक्षा थी यहाँ पर स्पिन गेंद बाजी के विरुद तो बहुत ही अच्छी बल्ले बाजी करते हैं ये हवा में दे मारा है और ये आउट बिना खाता खोले वापस लोटना पड़ेगा बड़ी सफलता पूरी टीम उच्छाइथ होगी इस विकेट के बाद लोट आएंगी खुशियां अभी गमों का शोर है संभल के रहना यारों ये इंतिहानों का दौर है रानिंग बविकेट बेहतर रखनी पड़ेगी अच्छे से टाइम नहीं कर पाए इस बार ये थ्रो विकेट से बहुत दूर थी बल्ले बाजी और गेंद बाजी दोनों ही दृष्टी कोनों से पिच अभी तक काफी बैलेंस लग रही है गूमदा टाइमिंग फी इस शॉट में और निश्चे था कि ये गेंज सीधा बाहर जाएगी इस खिलारी के पास ताकत भी है और नजाकत भी लॉंग लेक पे फील्डर लगाया है शायद शॉट अव लेंद गेंद देखने को मिल सकती है इस गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर और दर्शकों के बीच किया है डिपॉजिट गजब का छक्का सुन्दर टाइमिंग के साथ खेला ये शॉट बल्ले बाज ने पूरी तरह से चूप गए बल्ले बाज आउटस्टैंडिंग गेंद बाजी गेंद बाज अच्छी लाइन लेंद पे गेंद डाल रहे हैं क्या ये विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं सपरदस्थ गेंद बाजी असान नहीं है ऐसी गेंदों को खेलना कपदान ने बड़िया फील लगाई है और गेंद बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे हैं अंदुरूनी किनारा और बोल्ड मिल गई विकेड जिसकी तलाश थी गेंद बाज को वहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ पिछली गेंद पर एक बड़ी सफलता हाथ लगी है क्या एक और विकेट कर पाएंगे अपने नाम गेंद गो हवाई यात्रा पे भेजा है हलकी सी थी खाता और नहीं खुला खाता पैविलियन की और लोटना पड़ेगा नाखुश मायूस नाराज निराश बल्लेबास पारी की आखरी गेंद देखते हैं क्या होता है इस पर किनारा जरूर लगा था लेकिन सेफ हैं फील्डर के पास कोई मौका नहीं और चार रन फील्डिंग टीम आज पूरे जोश में दिख रही है दो सलामी बल्लेबास पिछकी और बढ़ते हुए रफ्तार से मुलाकात होगी तेज गेंद बास अटैक में तैयार है बल्लेबास इनिंग्स की पहली गेंद खेलने के लिए लाइन कवर करके सुरक्षित तरीके से खेला शायद एक लंबी पारी खेलना चाहते हैं तो कि काफी संभल कर खेल रहे हैं आज ये बल्लेबास सीधा फिल्डर के पास खेल बैठे ये शॉट देखना दिल्चस्प होगा कि अगली गेंद कहां डालेंगे गेंद बास अच्छा त्रोव फिल्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर कमाल का ये शॉट मिलेगा चौका बल्लेबास ले में विपक्षी भे में गैप में खेला और एक रंचुरा लिया एक रं लेने में सफल हुए दोनों खिलाड़ी अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्लेबासों के बीच शानदार रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स गैप में खेला और एक रंचुरा लिया बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों ही दृष्टी कोनों से एक पिच अभी तक काफी बैलेंस लग रही है एक रं लेने में सफल हुए दोनों खिलाड़ी बल्लेबाज नाकाम होते हुए गैप ढूणने में अच्छे से टाइम नहीं कर पाए इस बार बढ़िया गेंद सेंस जल्दी से बैक अप में आये और बल्लेबाज को अतरिक्त रंज लेने से रोका जल्दी से कंप्लीट किया एक रंज अच्छा त्रोव फील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर स्टम्स के बहुत करीब है ये त्रोव बढ़िया फील्डिंग गैप में खेला और एक रंचुरा लिया कोशिश अच्छी थी गैप में खेलने की मगर फील्डर वहां थे मौजूद बल्ले बाज के लिए कोई भी आसान रन अवेलिबल नहीं है मज़ा आता है ऐसी फील्डिंग देख कर शानदार बल्ले बाजी गैप में खेला और रन के लिए दोड़ पड़े कोई जल्द बाजी नहीं दिखा रहे हैं आज बल्ले बाज शायद एक लंबी पारी खेलना चाहते हैं क्योंकि काफी संभल कर खेल रहे हैं आज ये बल्ले बाज मिलेगा खूबसूरत चौका उमदा टाइमिंग के साथ गेम को गैप में ढखेला दर्शकों ने मैदान पे जबरदस माहोल बनाया है और खिलाडी भी आज अपना सर्वशेष्ट खेल दिखा रहे हैं स्पिन गेंदबाज को अटैक में लाए हैं कप्तान फाइन लग पर कोई फील्डर मौजूद नहीं लाइन लेंस सठीक रखनी पड़ेगी आप स्पिन गेंदबाजी के विरुद तो बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी करते हैं ये शौट पन नियंतरन बिल्कुल नहीं रख पाए इस बार गैप में खेला और एक रंचुरा लिया एक रं लेने में सफल हुए दोनों के लाड़ी तेज गेंदबाज को बहतर खेलते हैं ये बल्लेबाज जल्दी से कम्प्लीट किया एक रं खूब सूरज शॉट चार रंच के लिए तेज गेंदबाज आए हैं अटैक में इनको आज रोक पाना मुश्किली नहीं ना मुम्किन दिखाई दे रहा है ना जवाब शॉट गेंदबाज डाली स्लोट में बल्लेबाज ने उसको पार्क किया पार्किंग लोट में छेरा हैं बहतरीन अंदाज में दिख रहे हैं आज ये बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों ही दृष्टी कोनों से पिच अभी तक काफी बैलन्स लग रही है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया वाइड थ्रो है ये खिलाडी के द्वारा और ये हवाई फायर और दर्शकों को किया है फील्डर्स में तबदील बहुत ही घूपसूरती से खेला ये शॉट गेंदबाज साइट चेंज करते हुए राउंड द विकेट करेंगे गेंदबाजी अच्छा त्रो फील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर एक रन लेने में सफल हुए दोनों के लाड़ी जल्दी से कंप्लीत किया एक्राइग स्पिन गेंदबाज को वापिस लाया गया है सपरदस्ट गेंदबाजी असान नहीं है ऐसी गेंदों को खेंड़ना कमाल की टाइमिंग और मिलेंगे पूरे चार रन्स गेंदबाज ओन रिमांड चौके छक्के ऑन डिमांड गैप में खेला और एक रंचुरा लिया स्पिन गेंदबाजी के विरुत तो बहुत ही अच्छी बल्ले बाजी करते हैं ये हवा में दे मारा हैं गूमदा टाइमिंग इस चौक में और निश्चे था कि ये गेंज सीधा बाहर जाएगी अच्छी साजेदारी दोनों बल्ले बाजों ने अच्छा साथ निभाया एक दूसरे का कि उन mistवा ही अच्छी साथ ये इसाथ ने वाएगीज़ YOUR हैं कि उनके ये बल्ले बल्स भाएगी अच्छी ने उता हैं इस मेंड़ का इसाथ ऑगीज़ का लिएट जितिता हैं झाला ऑला साथ राभी इसाथ इसाथ पाम अबदोराईश। स्पिन गेंदबाज को आकरमन में वापस लाया गया है शौट पर नियंत्रन बिल्कुल नहीं रख पाए इस बाद इस पिछ पर एक धीमी गदी की गेंद जरूर आजमानी चाहिए इस खिलारी के पास ताकत भी है और नजाकत भी चतुराई भरा चौका गेंदबाज साइट चेंज करते हुए राउंड दविकेट करेंगे गेंदबाजी गैप में खेला और एक रंचुरा लिया हूब्सूर थ्रो पिल्कुल स्टम्स के उपर स्लिप्स लगाए हैं आकरामक कप्तानी एक रं लेने में सफल हुए दोनों खिलारी बड़ी आर रनिंग बिट्वीन दविकेट्स जल्दी से कम्प्लीट किया है एक रं स्टेडियम दर्शकों से खचा खच भरा दिखाई दे रहा है तेज भागे और एक रं अपने खाते में जोड लिया अच्छा त्रोफील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर तेज गेंद बाज को आकरमन में लाया गया है शायद अब गियर बदलना चाहेंगे बल्ले बाज रनों की गती नियंत्रण में रखना चाहेंगे गजब का कैट बल्ले बाज हैरान है ऐसी फील्डिंग देखकर बड़ी सफलता पूरी टीम उत्साइथ होगी इस विकेट के बाद पैविलियन की और लोटना पड़ेगा नाखुश मायूज नाराज निराश बल्ले बाज बड़ी शॉट्स मानने से पहले बल्ले बाज को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा आकरामक बल्ले बाजी शायद चेतावनी दे रहे हैं आज तो गेंद बाजों की खैर नहीं अच्छे से टाइम नहीं कर पाए इस बार स्टम्स के बहुत करीब है ये थोख बड़ी आफ फील्डिंग गैप में खेला और एक रंचुरा लिया बड़ी आ रंइंग बिट्वीन दे विकेट्स अवामे गेन बड़े शॉट खेलने का प्रयास चौक्य की थी आस लेकिन नाकामियाब गेंद गई सीधे फील्डर के हाथों में मायूस होंगे बल्ले बाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम बहुत अनुशासन से गेंद करने के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बाज करीबी मामला हो सकता है ये ओ हो हो आउट वो अपिस जाना होगा बल्ले बाज को बाज में अपने रिव्यू का इस्तमाल करते हुए बाज में अपने रिव्यू का इस्तमाल करते हुए इम्पक्ट इन लाइन पिचिंग इन लाइन विकेट इटिंग बड़ी सफलता पूरी टीम उच्साहित होगी इस विकेट के बाद गेंद बाजी में बदलाफ स्पिन गेंद बाज को वापिस लाया गया है पिचली गेंद पर एक बड़ी सफलता हाद लगी है क्या एक और विकेट कर पाएंगे अपने नाम और ये बल्ले का किनारा लगा पर बल्ले बाज बचे बड़ी याध थ्रो स्टम्स के बेहद करीब डेथ होवर्स के लिए विकेट बचाना काफी महत्वपून होता है गैप में खेला और एक रंचुरा लिया खूबजूरत थ्रो बिल्कुल स्टम्स के उपर सूपर शॉट खराब गेंद डालते रहेंगे तो ऐसे चौके खाते रहेंगे अब सिंगल्स और डबल्स लेने में आसानी होगी क्योंकि फील्ड अप खुल गई है बड़िया तरीके से खेला गया ये शॉट चार रंज मिलेंगे किफायती गेंद बाजी करनी है तो गेंद की लेंद को जायदा प्रेडिक्टेबल नहीं रख सकते करारा प्रहार बल्ले बाज का छेर रं के लिए सुन्दर टाइमिंग के साथ खेला ये शॉट बल्ले बाज ने गेंद बाज साइट चेंज करते हुए राउंड अ विकेट करेंगे गेंद बाजी छेर रंज मिलेंगे बाज वे खोली और दिखाया अपना जल्वा जबर्दस शॉट इस मौके पे गेंद की लेंद को बहुत जल्दी भाप लिया था तेज गेंद बाज को आकरमन में लाया गया है लॉंग लेक पे फील्डर लगाया है शायद शॉट अव लेंद गेंद देखने को मिल सकती है गेंद सीमा रेखा के बाहर खूब सूरच चौका गेंद बाज साइट चेंज करते हुए राउंड द विकेट करेंगे गेंद बाजी गैप में खेला और एक रंचुरा लिया स्टेडियम दर्शकों से खचा खच भरा दिखाई दे रहा है गेंद फलक में नीचे फील्डर उसकी जान हाई ला जवाब कैच बकड़ा है और मिल गई है विकेट उमदा गेंद बाजी कमाल की फील्डिंग मायूस होंगे बनले बास क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम लॉट आएंगी खुशियां अभी गमों का शोर है संभल के रहना यारों ये इंतिहानों का दौर है दमदार शौर्ट और ये चक्का चक्के छुडाने वाला चक्का चोटी गेंद खोटी गेंद 24 कैरेट खरा शॉट तेज गेंद बाज को बहतर खेलते हैं ये बल्ले बाज वाह इसे कहते हैं अदभुत कैच कैच और दो मैच की श्रेणी में इससे जरूर शामिल करना चाहिए मायूस होंगे बल्ले बाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है उन विराम फाइन लग पर कोई फील्डर मौजूद नहीं लाइन लेंच सठीक रखनी पड़े गिया गैप में खेला और एक रंचुरा लिया मुश्किल में इनकी जान करीमी मामला शानदार जीत बहुत बड़ी आंदास से पहले एक सम्मान चनक लक्ष दिया और फिर उसको सक्सेस्फुली डिफेंड किया अर फिर नाद बड़ी इस कब की पूरी हगदार है ये टीम, बहुत ही शांदार प्रदर्शन दिखाया इस टीम ने, बोलिंग, बैटिंग, फील्डिंग, हर जगा इनकी महनत रंग लाई है